कि नमस्कार प्वागत है आपका नेक्स्ट नाइन लाइफ में मैं हूँ आपके साथन के तानुष्ट्रा राखी सावंत के मामली में एक के बाद एक कई बड़े ऐसे आरोप सामने आ कुण लेकर कि आदल खॉन दुर्राणी ने कई बार जिक्र किया आदल खॉन दुर्राणी का एक और मामला सामने आया इस मामले में आदिल खान दुरानी ने अपने उपर लगाए गए तमाम आरोपों को जूठा ठहराने के लिए कैसे कैसे सबूत ले करके आए हैं वो देखना काफी जादा दिल्चास्प है बता दे कि राखी सावंत और कई और लोगों ने आरोप लगाये कि आदिल खान दुरानी ने जो राखी सावंत के साथ प्रतार्ना की वो सही थी राखी ने जो आरोप लगाया वो सही था और इसे बीच में आदिल खान ने एक ऐसे फ्रॉड को बताया है जो कि राखी सावंत क परदफा लगाया था कि आदल ने वाले शक्स के साथ अब आदल खान ने मीडिया से रुब्रु कर आया और उसी शक्स से जड़ा पूछा कि क्यास्ष में आपके साथ फ्रॉड किया है ऐसे वह शक्स राखे सावंत पर जितना बड़ा आरोप लगाता हुआ दिखाई दे रहा है उसी अब जान करकि ये समझना मुश्किल हो गया है कि आखिर सच कौन बोल रहा है राखे सावंद पर ये शक्स आरोप लगाता है और कहता है कि सलमान खान के नाम पर राखे सावंद ने लाखों की ठगी की ये दमपत्ती ना केवल राखे स इसने लगाय थी और कैसे कैसे दस्तावेज वह सामने आ रही है पहले इस रिपोर्ट में देखे जिसमें दमपत्ती आदिल खान दुर्रानी के बारे में बात परता हुआ दिखाई दे रहा है तो पूछ तो पूछ तो पूछ सब्से बुलाया है सो सबसे पहले मुख्य इसन यह था कि जो मेरे पर जूटे जूटे नहीं नहीं इलजाम राखी जी आधिल को फसाने के लिए या मेरा नाम करने के लिए जो यूज़ करने लोगों को आज मैं यह फिर से कहना चाओंगा जनता से इस लोगों से जो सप्ते के साथ खड़े हैं जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और यह लोग जूट के साथ नहीं रहना चाहते हैं तो आगे से आएं और मैं यह और बार यह भी बोलना चाहूंगा मैं दुबारा विद्प्रूफ आया हूं कि क्या हुआ था सबस्वर्य में वीडियो सुनाता हूं आज क्या हुआ आज कर देखिए जैक है कि पर इसके पुरी टीटेल है और आदिखन दुरानी की कॉर्णी बोड़ी मेरे पास सब्सक्राइब देख सकते हैं उसके बाद अगर आप देखिए यह चेक है चार लाग रुपे का चेक जो आपने आज दुरानी को दिया है आप प्लियर देख सकते हैं सारी चीजे पूद के सा करता है तो यह जो फैजान भाई है जो क्लेम कर रहे हैं कि आदिल चोर है आदिल ठग है आदिल राखी सावंद को लड़कियों के साथ यह करता है महाराष्टा के लोगों को बरबाद कर रहा है एक नाचिंदे सर के पास हम जाएंगे सबसे पहले बात बोलो मैं एसा इंसान नहीं हूं दुबारा मैं बोलना चाहूंगा और लेक में टूडिस यह कोने जो फैजान खड़के बोल रहे हैं ना यह आदिल ने जिसको ठगा है अदिल जिसके लिए जिसके लिए मैं नायफ में आया हूं आगे वो जो रहें बुपेश जो उन्होंने लिखा है बुपेश है ने चख्डिये हैं अदिल को आदिल ने इनको ठगा है यह यह दंकी अई आप यह लोग बताएंगी कि रियल स्टोरी, फैक्ट क्या थी पुपश बताईए पुपश आपसे जानना चाहिए आज फैदान अंसारी नापका नाम का जिकर किया और काफी कुछ आदिल के नाम से तो किती सच्चा ही है इस बारे में मिला था मेरे तरफ से ये सब डॉकुमेब्स रखेर हां आपी लोगों से कट कर चाहिए चाहिए काहन से मिले थे माथ से पुरा जो पर जो बहुए काहन से तुम मिले क्या क्या स्टोरी बो बताओ कि अदुद था राखी चीज़ ने मिला था यहां पे अंधरी लोकर्ण वालम है उनको टैटू के रिलिक्टेर हम दोनों को विछ में काफी सारे बाते रुई थी तो उनोंने मुझे कुछा कि यहां पर क्या कर रहा है तो उनको टैटू रिमूव करने का था तो उन्होंने घर तो आजिल सर से मिलाया था तो आपर हमारे विच में बादचीत रही तो पाट्चीत रही तो पार्टनर्शिक में तुमको कुछ करना है गया तो आदिल बाय मैं राखी जी यह और मेरे फ्रेंड हम लोग वो शॉप पे गए उनका जो कोखिला बेन ऑस्पिटल के सामने जो उन अच्छा बनाएंगे अपन टैट्व करेंगे अक्टिंग ग्लासे करेंगे सलमन कंग गुलाएंगे फिर इसको गुलाएंगे पूरा टॉलेट अच्छे से बनाएंगे तो अदिल भाई भी इंटीरे डेकॉरेटर का काम करते थे तो मैंने बोला कि मैं आपके अकौन में डा का प्रोब्लम है इनके अकौन में पैसे डाल दे तो मैंने सबसे पहले घर पे अदिल बने गया तो मैंने राखी माडम के आतमे एक लाग रुपया कैल्ज दिया तब मैं मेरे वाई अदिल पर उनलोग सब लोग तो फिर उन्होंने बोला कि और दे फिर मैंने चाल लाग और ने बोला और में खरे और नारी जबने लाग रुप में आने अर गइंगे पार्टनरशीप दील परनाएंगे जो तुम बोल रहेए कि मैं सब को लेका आजाओ गी ऐसा करेंगे तो नो डब मैं भी बोला 8-10 लाग में कौन बूरा थोड़ी है ना मैं बहुत अच्छी ब सब्सक्राइब करें अपने पैसे लगाया हुए जैसे यह हो गया ना पैसे आना चाहूंगा मैंने कितने का पुरे बनाने का दस लाग रुपे का दिया था आपने मुझे कितने पैसे दिया है मैंने 7,3,000 पेदे एक लाग राखी के हाथ में दिया था और 6,00,000 इनके आकाउंट में जो डीटेल नहीं हो कि तुम्हें मुझे कितने पैसे बनते हैं देने के वो 2,000,000 कि ने अपने जैसे डाला नोट आउट अभी राखी ने क्या किया इन से भी लिया वो जगा उन्होंने पूरी अच्छा तरीके से बनवा के लिए अभी बुलाता हो कल बुलाता हो कि उसके बाद में बोलती है पैचान दे नहीं है दुबारा मैं आपको कर रहा हूं मुझे माप करो अब यह वी एक सत्य बतो तो आज तुमने मेरे पर जूटा क्यों किया कि आदिल को पैसे लिए अपने पैसे लिया मेरे जैसे के लिए तो यह पैसा अमौन बहुत बढ़ा हो जाता है पैसे दिला देंगे लेकिन होगा नों उनके पर पिछ रहोगा तो फाटे रहुगा तो भी खिचे रहोगा तो ही ठीक है अब इरो लोगार तो दिन्बत वग्यार आरहें पहले था तब भी तो उनसे बात कर रहा था लाकिन इस तरीके से पूरा पैसा मेरा डीटेलिंग में उदर नहीं से भी पूछ नहीं तो बेसिक लिए आप कह रहे हो आपको राखी से डर लगता था जाके खुद के पैसे मांगने में पूद के पैसे जब चाहिए देखा आपने इसमें क दिखाने की कोशिश की गई है और साथ ही बताया गया है कि राखी सावंध ने आदिल खान की बैंक अकाउंट में काफी बड़ी कीमत में पैसर डाले थी देखिए वीडियो सबसे पहले मैं यह बताना चाहता हूं कि आदिल खान दुरानी जो राकी सावन के एक सस्बेंड है वो एक बहुती फ्रॉड आदमी है उसने हम लोगों से साड़े साथ लाक रुपे लिये जिसका पूरा प्रूफ मेरे पास है और जो मेरे दोस्ते भी इंट्रेस्ट पोड़ा था मेरा दोस्त उसने मार्केट से इंट्रेस्ट पे पैसा उठाया मुझसे पैसा लिया और किमालों कितने लोगों से पैसा लिया और उसका इंट्रेस्ट आल्मोस्त मिला कि अभी 15 लाक रुपे के साथ बैयाच के साथ 15 लाक रुपे हो गए जिसके अगेंस अभी हमने से वह कितना बड़ा फ्रोड है यह आप देख सकते हैं उसके बाद अगर आप यह देखेंगे यह चेक है चार लाक रुपे का चेक जो हमने आदिल दुरानी को दिया है आप क्लियर देख सकते हैं सारी चीजे प्रूफ के साथ हमारे फास मौझूद है यह आदिल दुरानी इत यह देखें उनका नाम क्लियर मेंचान है यह ओननाइन पेमेंट जो किये है 40-40,000 के हम लोगों ने आप पढ़ सकती है उनका नाम क्लियर इसमें मेंचान है एक यह मैंचान अभी आदिल दुरानी का बचना बहुत मुश्किल है यह दुबारा जेल जाएगा और मेरी आदमी आदिल दुरानी बहार से आया है हमारे पाक शहर हमारे जो पवित्र शहर मुंबई महाराश का महौल खराब कर रहा है तो इसको जेल के सलाखों के पीसे जल्दी जाना चाहिए जी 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 कॉल रिकॉर्डिंग मैं आपको सुनाता हूँ एक सेकिंड कॉल रिकॉर्डिंग भी करता नहीं बट फाइनली हमने सारी चीजे रखी थी क्योंकि हमें भरोसा नहीं था इसकी उपर यह देखिए किस तरह उसने वर्ड्स अभी वर्ड्स यूज किये जी देखिए कुम्हारा सामन प्रेग याभी मैं देखना चाहता हूँ तुम क्या क मुंबाइ कुछ नहीं देता बोलना भी सामन दी ठेकिया में अभी इजट नहीं सामन परोट में अभी तु आत हो सही हाँ तभी आएगा अभी में भी आत मशने खरेगा मादर तुम कें भी मां कि खुट ते रिमें के थेखिए के अभी आट निक्ट टॉड़ा टूच नही यह आदिल दुरानी जो इतना शरीव बना घुमता है इसकी जबान पर गाली कैसे रहती यह देशी है पैसा पैसा नहीं है देटा नहीं हां मत दो तो कभी आओगे चोगी पैसा मेरा साढ़े साल लग नहीं है मर बस कभी पैसा कमारा आओ नो चोगी में बात करते हैं चोगी का मीनिंग क्या पोलिस सेशन कि का मीनिंग क्या पोलिस सेशन जब पोन है तो बाहूंगा अंचै कि मुंबभाय में मुंबभाय में रोज हो तो ते यह आदिल दुराणी जो हमें धमकी दे रहा है के सामान घर से भार लृव कर दिया तो मैं बताना चाहता हूं आदिल दुरानी तेरे पिशवाड़े महाट डाल के तुझे नीचे पटक देंगे हम लोग वो लोग हैं और तू मुंबई में कैसी गुंडागर्दी किसको दिखा रहा है हमें भी देखना अभी फैदल अंसारी को भी देखना है तेरी पहचान मुंबई में देखा तेरी कितनी पहचान है और हमें देखना है तेरे मामले में अभी कोन बोलता है अगर तूने ये पैसे नहीं दिये ना तो दुबारा जेल के सलाखों के पीसे जाएगा राकी सावन जैसी रड़की जो एक इंडिया की स्टार है जिसका इतना नाम है बिग बॉस के शो में गाई है सलमान सर भी उसको रिस्प दुरानी किसी का भी नहीं है राकी सावन ने अपना सब कुछ आदिल दुरानी को दिया अपना धरम परिवर्दन करने के लिए वो मुस्लिम तक बन गई बढ़ी इतना बड़ा चीटर आदमी इतना बड़ा अदिल दुरानी अब इसको हम छोड़ेंगे नहीं और हमारी अभी तो यह शुरुआ दे तू देख अभी तेरे अंदर किता दम है वो भी अभी फैजन अंसरी देख लेगा थैंक्यू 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 थैंक्यू